हे गाइस, देखो आज के डेट में बाज़ार में थोड़ी बहुत आपको कमजोरी देखने को मिल सकती है, सही है, क्योंकि लगभग देखोगे बाज़ार लगभग दो तीन दिनों से लगभग बाज़ार काफ़ी अच्छा भाग रहा है। और पिछले एक महीने में अगर हम देखेंगे तो नीचे से बाज़ार लगभग जो है यहाँ पर देख सकते हैं तीन से चार परसेंट ऊपर आ चुका है, जो कि लगभग सिक्स हंड्रेड पॉइंट के आसपास है। और लगभग बाज़ार का जो हाईएस्ट था वो लगभग एटीन थाउजेंड के ऊपर था और देखो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास बाज़ार आ ही चुका है। मतलब यहाँ पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो देखो ये क्या होता है ना, थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, देखो आते रहते हैं, है कि नहीं। तो इसके लिए हमें रेडी रहना चाहिए, इसमें कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। जो इन्वेस्टर उनको तो कोई तकलीफ नहीं होती। देखो मॉर्निंग मॉर्निंग वीडियो बनाया जाता है तो मैं आपको छोटी छोटी चीज़ों के बारे में बताता हूँ। आज के डेट में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि State Bank of India, ICICI bank, ये दोनों बैंक को आप, आप जानते हो, ये दोनों बैंक बहुत बड़े प्लेयर हैं मार्केट में और इससे बड़े प्लेयर कोई नहीं है। तो इन दोनों ने यस्टरडे, यस्टरडे की बात की जा रही है, जस्ट यस्टरडे इन दोनों ने लगभग लाखों शेयर खरीदे हैं नाइन दिसंबर को। अब टेन दिसंबर को इसका डेटा आएगा, एनएससी बीएसई के डेटा में अगर आप जाकर देखोगे तो आपको देखने को मिल जाएगा, हालांकि मैं खुद ही दिखा दूंगा। तो कौन सी कंपनी है वो मैं आपको दिखाऊंगा और कितने कितने शेयर खरीदे हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। और ज़्यादातर म्यूचुअल फंड वालों ने यहाँ पर माल उठाया है, समझ रहे हो। तो अगर आप म्यूचुअल फंड में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो या स्टेट बैंक ICICI बैंक में ज़्यादा पैसा लगाते हो तो आप ऐसे कंपनियों पर ध्यान भी दे सकते हो जहाँ पर वो लोग क्या करते हैं, एक नया नया मल्टीबैगर ढूंढ के निकालते हैं। तो पहला रहेगा गो फैशन, जो हाल फिलहाल में ही आया है। यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो म्यूचुअल फंड है उन्होंने 15 लाख शेयर यस्टरडे ही खरीदे गए हैं। 15 लाख शेयर वो भी गिरते बाजार में। हालांकि जब से ये स्टॉक आया है तब से गिरावट ही देखने को मिला और तब से ये स्टॉक्स कितना गिर चुका, दस परसेंट तो गिर चुका, याद रखो। और ये स्टॉक्स में लगभग वन थाउजेंड के वन थाउजेंड वन फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ के आसपास यहाँ पर माल खरीदा गया। पंद्रह लाख शेयर किसने उठाए, State Bank of India mutual fund ने यहाँ पर ज़्यादातर माल उठाया है। उसके बाद कल्पतरु पावर में आईसीआईसीआई ने लगभग 45 लाख शेयर उठाए हैं, लगभग 45 लाख। सोच रहे हो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट है, मतलब एक ही बार में आईसीआईसीआई बैंक ने, आईसीआईसीआई म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा करोड़ों रुपए लगाने की कोशिश की है। और ये ये स्टडी की बात है। और टॉप से स्टॉक्स थोड़ा बहुत करेक्ट भी हो चुका है, यहाँ पर देखोगे ऊपर से ये स्टॉक्स लगभग 18 परसेंट के डिस्काउंट पे देखने को मिला। तो यहाँ पर आईसीआईसीआई ने बहुत बड़ा पैसा लगाया है आईसीआईसीआई ने। तो मुझे लगता है कल्पतरु पावर पे भी अगर आप चाहो तो ध्यान दे सकते हैं, ये भी कोई छोटा मोटा नहीं है, ये भी एक मल्टी बैगर स्टॉक्स देखने को मिल रहा है, मल्टी बैगर स्टॉक्स है ये। और ये आपको कहाँ सर्च करना पड़ेगा, आपको गूगल में सर्च करना पड़ेगा N S C B S C bulk deal, तो यहाँ पर आ जाएगा, सही है। बिग डील भी सर्च करो या बल्क डील दोनों आ जाएंगे। तो आपको नीचे देखने हैं, यहाँ पर अगर नीचे नहीं देखने को मिलेंगे तो आपको क्या कर देना, देख सकते हैं वन डे, सही है, N S C B S C big deal. तो यहाँ पर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, इसी डील में आपको देखने को मिल जाएगा। नहीं है तो यहाँ पर न्यूज़ में जाओ, न्यूज़ में जाओगे तो देख सकते हो N S C B S C देखोगे तो एस बी आई यहाँ देख सकते हो, एस बी आई ने जो स्टेक खरीदा है गो फैशन में, जो अभी मैंने आपको बताया। और नीचे जाओगे तो और इसमें पूरा आपको डिटेल में पता चल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो थ्री डेज अगो क्या हुआ था, वन डे अगो, तो ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर ये डेटा था, बाकी मॉर्निंग का वीडियो है, मैं इवनिंग में आपको फुल डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा कि दोनों में से कौन से स्टॉक बेस्ट रहेंगे या खरीदना चाहिए। यहाँ पर देखो एक्चुअल में फोर कंपनी हो गया, पूछो क्यों, आईसीआईसीआई SBI वो तो दो है, आप म्यूचुअल फंड वाले, म्यूचुअल फंड वाले भी खरीद सकते हो, इनका क्या बोलते हैं स्टॉक्स भी खरीद सकते हो, और इन दोनों ने जिस कंपनी में निवेश किया आप उसको भी खरीद सकते हो, दोनों तरीके से हो जाते हैं भाई।
और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट वगैरह एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C B S C mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह होते हैं बहुत छोटे होते हैं, जैसे demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।